Dosto aj ke is video का टॉपिक है कि transmission line में हम damper का यूज़ क्यों करते हैं। जब भी आप कभी भी देखते होंगे कि जो हमारे इलेक्ट्रिकल के जो टावर होते हैं जिस पर transmission line चलती है, वहाँ पर आप देखते होंगे कि यहाँ पर कुछ इस तरह से एक equipment लगा हुआ होता है, इधर साइड में और इधर साइड में, दोनों साइड में लगा हुआ होता है। तो यह क्यों लगा होता है, आपके मन में इस चीज़ की जिज्ञासा जरूर आई होगी और आपने जानने की कोशिश की होगी तो शायद आपको जवाब ना मिल पाया हो। तो अगर आप इस पूरी video को ध्यानपूर्वक अगर देख लेते हैं तो आप यह भी समझ जाएंगे कि तो यह लगा क्या होता है और इसको हम क्यों लगाते हैं, इसकी क्या ज़रूरत है, अगर हम इसको हटा दें तो इससे क्या नुकसान होगा और इसको लगे रहने से हमें क्या बेनिफिट है। तो ये कई सारे प्रश्नों का जवाब इस video में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं इस video को। यह जो equipment लगा हुआ होता है दोस्तों, इसका नाम होता है damper. अब यह damper जो होता है, या हर transmission line जो भी हाई वोल्टेज की transmission line होती है उसमें इसका उपयोग किया जाता है। जो हमारा insulator होता है उस insulator पे इस तरह से transmission line जाती है। तो यहाँ पर insulator के एक साइड आगे और एक साइड यहाँ पीछे, दोनों साइड में इस तरह से damper लगा दिया जाता है। तेज़ी से जब हवा चलती है, चूँकि ऊंचाई पर ये तार बहुत ही ऊंचाई पर लगे हुए होते हैं, तो जब हवा का बहाव होता है तो उस हवा के जर्क को सहने के लिए इस damper का उपयोग किया जाता है। यह damper कई प्रकार का होता है, तो आइए उसको भी समझ लेते हैं। ऊंचाई पर जब हवा का तेज बहाव होता है तो वहाँ पर क्या होता है कि यह जो आ, हमारा insulator होता है उस insulator से इस कंडक्टर को कनेक्ट करके रखा जाता है। अब यहाँ पर क्या है कि जब बहुत तेज बहाव होगा हवा का तो यह यहाँ से खिसकने की कोशिश करता है, कंडक्टर जो होता है वह हटने की कोशिश करता है। तो अगर हट जाएगा कंडक्टर यहाँ से तो काफ़ी नुकसान हो जाएगा, हमारा insulator टूट जाएगा, बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। और उससे क्या होगा कि हो सकता है शॉर्ट सर्किट भी हो जाए, क्योंकि इस यहाँ से अगर खिसक गया तो इसका पूरा अलाइनमेंट है वो पूरा बिगड़ जाएगा। तो इन्हीं सब कारणों के लिए हम damper का उपयोग करते हैं। यह damper जो होता है दोस्तों, उसका केवल और केवल एक ही काम होता है कि जो वाइब्रेशन होता है वह सह लेता है, या पूरा वाइब्रेशन। ये आप समझ लीजिए कि जो कारों में जो सस्पेंशन होता है ना, जर्क जो होता है, उस जर्क को सहने के लिए सस्पेंशन लगाया जाता है। बस वही चीज़ है कि transmission line में जो जर्क होता है, वाइब्रेशन होता है, उसको सहने के लिए हम damper लगाते हैं। तो जो हमारा damper होता है वह एल्युमिनियम एलॉय का बनाया जाता है, गैल्वनाइज्ड स्टील का जीआई का बनाया जाता है, स्टेनलेस स्टील का बनाया जाता है, जिंक एल्युमिनियम का बनाया जाता है। तो ये कुछ प्रकार से बनाए जाते हैं। और इनमें जो पहला जो है हमारा stockbridge damper जो है, यह जो होता है, यह जो हमारी एक लाइन होती है, यह एक ही लाइन में लगाया जाता है इस तरह से, जो नॉर्मली सबसे ज़्यादा देखने में आता है, यह हमारा stockbridge damper ही होता है। ये एक ही लाइन में जो हमारा insulator होता है उसके आगे और पीछे लगाया जाता है, जो कि जो हवा से जो वाइब्रेशन क्रिएट होता है उस वाइब्रेशन को या सोख लेता है, ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से जो हमारा कंडक्टर है वो अपनी जगह पे स्थिर बना रहता है, अपनी जगह से हटता नहीं है।
दूसरा है क्वाड रूपल स्पेसर damper.
यह जो हमारा damper होता है यह भी केवल और केवल कंडक्टर को एक जगह पे बनाए रखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यह जो होता है वह इस तरह से जो चार हमारे हमारी जब लाइनें जाती हैं तो वहाँ पर इन चारों के बीच में इस तरह से लगाया जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस तरह से यह लगाया जाता है। तो यह क्या करता है कि चारों कंडक्टर आपस में शॉर्ट ना हो और कंडक्टर अपनी जगह से हटे भी नहीं, तो वहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। हवा की वजह से जो वाइब्रेशन उत्पन्न होता है उसको भी ख़त्म करने का काम करता है। तीसरा जो हमारा है ट्रिपल स्पेसर damper, यह जो है तीन कंडक्टरों के बीच में लगाया जाता है। इस तरह से तीन कंडक्टरों के बीच में इसको लगाया जाता है, या जैसे यह चार कंडक्टरों के बीच में लगाता है उसी तरह यह तीन कंडक्टरों के बीच में लगाया जाता है। या तीन कंडक्टरों को अलग-अलग रखता है, वो आपस में शॉर्ट ना होने पाए और हवा के कारण जो भी वाइब्रेशन उत्पन्न होता है उसको भी यह खत्म करता है। चौथा है हेक्सागोनल जो हमारा damper है, यह जो है इसमें छह कंडक्टर के बीच में इसको लगाया जाता है, जो कि सेम वही काम करता है कि छह कंडक्टरों को आपस में शॉर्ट करने से बचाता है और हवा का जो वाइब्रेशन होता है उसको भी ख़त्म करता है। अगला जो है वह है ट्विन स्पेसर जो damper है हमारा, या दो कंडक्टरों के बीच में लगाया जाता है। इसका भी वही काम होता है जो बाकी सारे डैम्परों का काम है। दो जो कंडक्टर है हमारे उनको शॉर्ट करने से रोकता है और हवा के कारण जो वाइब्रेशन उत्पन्न होता है उसको ख़त्म करने का काम ये करता है। छठा जो है हमारा वह स्पायरल जो हमारा damper होता है, या एक ही कंडक्टर के ऊपर इस तरह से चढ़ा दिया जाता है, एक ही कंडक्टर के ऊपर होता है। इसका भी वही काम होता है कि जो हवा के कारण जो वाइब्रेशन होता है उसको ख़त्म करने का काम, और यह एक ही कंडक्टर पे इसको लगाया जाता है। सातवां है रिजिड जो हमारा स्पेशल damper होता है, इसमें दो कंडक्टर होते हैं, इन दो कंडक्टरों के बीच में इसको लगाया जाता है और यह हवा के कारण जो उत्पन्न होने वाला जो वाइब्रेशन है उसको ख़त्म करता है और दोनों कंडक्टरों को आपस में शॉर्ट होने से भी बचाता है। तो ये कुछ दोस्तों सात प्रकार के damper होते हैं जो कि मैंने आपको इस video के दौरान बताया। तो अगर कभी भी इंटरव्यू वगैरह में भी इस तरह के प्रश्न अगर आपसे पूछे जाते हैं या कहीं पर भी आपने इस damper को देखा हो, अगर आपके मन में यह डाउट आ गया हो, यह चीज़ आपके मन में प्रश्न उठा हो कि यह क्यों लगा हुआ होता है, तो उसका जवाब आपको मिल गया होगा। तो अगर दोस्तों video अच्छा लगा हो तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी अगर यह चीज़ ना पता हो तो उनको इस चीज़ की जानकारी मिल जाए। इस video से संबंधित अगर आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई कंफ्यूजन है तो उसको भी कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं नए video के साथ। नमस्कार दोस्तों।